बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप लोगों को हमेशा खुश और शाद आबाद रखे। जी तो आज हमारे किचन में बन रही है बहुत इजी सी रेसिपी और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा और बताइएगा मुझे कि आपको कैसी लगी।
यहाँ आपके साथ मज़ेदार सी Tahari की recipe शेयर करूँगी, जिसके लिए मैंने चावल लिए हैं तकरीबन तीन पाव और आलू लिए हैं तीन medium size ke और ये बांसपति चावल चावल हैं और इससे बहुत मज़ेदार सी बनकर तैयार होती है। तो आप लोग भी बनाते हैं तो मेरे स्टाइल में बनाइएगा, इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो देखिए, साथ ही मैंने लिए है दो medium size की प्याज और पाँच से छः हरी मिर्चें, उसे मैंने बीच से कट कर ली हैं। और साथ ही मैंने लिया है टमाटर लिए अदरक, ginger garlic paste लिया है वन tbsp और tamatar medium size ke दो लिए हैं और उसे अच्छा मैंने इसकी स्किन रिमूव कर दिए। तो आप भी छिलका उतार के डालिएगा, इससे ये होता है कि बच्चे इजीली खा लेते हैं। तो चलिए अब इसमें स्पाइसेस ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ मैं सबसे पहले इसमें डालूँगी, ये है जनाब pisava garam Masala half teaspoon और badiyan k pholl होते हैं ना, वो है ये half teaspoon. इससे ना बहुत अच्छी सी खुशबू आती है, तो ये ज़रूर ऐड करके बनाइएगा। और यहाँ देखिए Shan ka biryani masala है, ये मैंने तकरीबन ऐड किया है इसमें टू teaspoon के करीब। और इससे क्या होता है, ताहिर जो हम Tahari बनाते हैं ना, उसका टेस्ट बड़ा अच्छा सा आ जाता है और बच्चे बड़े सब बड़े मज़े से जनाब खाते हैं। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर चिली फ्लेक्स मैं ऐड करूँगी इसमें तकरीबन टू teaspoon के करीब, क्योंकि बहुत स्पाइसी सी हम बना के तैयार करेंगे। और haldi powder ऐड करेंगे half teaspoon. अच्छा, यहाँ थोड़ा सा ना आप फूड कलर ऐड कर दीजिएगा, उससे क्या होगा, बहुत अच्छा सा इसका कलर आएगा। तो बस जनाब, और साथ ही इसमें salt ऐड कर देंगे तकरीबन टू teaspoon के करीब। और यहाँ थोड़ा सा sabut garam Masala लेंगे, 1 tsp ज़ीरा लेंगे और दो तेज़ पत्ता ले लेंगे। तो half piyali ऑयल गरम करी और उसमें जनाब ये सा, सारा garam Masala ऐड करा और साथ ही ऐड कर दी प्याज, और जो साथ में हमने इसकी हरी मिर्चें कट की थी ना, वो भी इसमें ऐड कर दी। और इसको अच्छा सा गोल्डन फ्राई हुए तक हम फ्राई करेंगे, क्योंकि आपको पता है बड़ी अच्छा सा टेस्ट आ जाता है जब मिर्चों के साथ हम प्याज को फ्राई करते हैं। तो बस जनाब, यहाँ आज मूड हो रहा था कुछ थोड़ा सा लाइटली खाने का, तो इसीलिए ये बना रही थी, तो सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूँ। तो जनाब यहाँ पर प्याज हो चुकी थी गोल्डन फ्राई, तो इसमें मैंने ऐड कर दिया है ginger garlic paste. एक से दो मिनट इसको भूनिएगा ताकि ये अच्छा सा भून लिया जाए, ginger garlic paste के अच्छा सा अरोमा बाहर आ जाए। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि जब हम स्पाइसेस इसमें ऐड करें तो मसाले हमारे जले ना।
तो देखिए ये जो हमने टमाटर में सारे मसाले ऐड करे थे वो इसमें ऐड कर दिया और साथ ही जनाब थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया। अब इसे अच्छा सा मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके हम क्या करेंगे, इसको कवर करके रख देंगे ताकि जो टमाटर है ना वो सॉफ्ट हो जाए और अच्छी सी ग्रेवी बनकर रेडी हो जाए और मसाला हमारा अच्छा सा भुन लिया जाए। तो जनाब यहाँ देखिए सिर्फ दो से तीन मिनट मैंने इसको रखा था और क्योंकि मैंने टमाटर की स्किन रिमूव कर दी थी, इसके छिलके उतार दिए थे, तो इस वजह से ये बहुत इजीली बहुत सॉफ्ट हो गए और बहुत इजीली मैश हो जाएंगे। तो क्या होता है कि जब हम बिरयानी या कोई इस तरह के चावल वगैरह बना रहे होते हैं ना, जब टमाटर की स्किन आती है तो बच्चे वगैरह कितना आपको पता है तंग करते हैं। तो मेरे रज़ा साहब तो <laughs> यकीन करें सब चीज़ें हटा के वो खाते हैं। तो मेरी यही कोशिश होती है कि मैं जो भी डालूँ तो वो निकालना ना पड़े। जैसे हम Tahari वगैरह बनाते हैं ना तो उसमें टमाटर की स्किन आ जाती है तो वो बच्चे बिल्कुल पसंद नहीं करते। तो जनाब यहाँ मसाला अच्छा सा हो गया था तैयार और ये देखिए टमाटर सारे मैश हो गए थे। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू, जो तीन हमने medium size ke लिए थे। तो बच्चे मेरे ज़्यादा आलू पसंद करते हैं, इसीलिए मैंने थोड़े ज़्यादा ही डाले थे। अगर आप इतना ज़्यादा पसंद नहीं करते तो थोड़े से कम कर लीजिएगा। एक से दो मिनट तक के इसको भूनेंगे ताकि अच्छा सा मसाले का फ्लेवर आलूओं में आ जाए। फिर दो गिलास इसमें हम पानी ऐड कर देंगे और तकरीबन इसे 20 से 25 मिनट के लिए रख देंगे ताकि आलू हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं, क्योंकि Tahari में आलू बहुत सॉफ्ट से ही अच्छे लगते हैं। तो बस जनाब यहाँ पर हम आलूओं को गलने के लिए रख देंगे कवर करके इसको। इसमें जैसी बॉयल आ गया तो अब हम इसमें रख, इसको रख देते हैं कवर करके तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए। तो बस जनाब यहाँ देखिए बॉयल आ चुका है, तो अब हम इसको रख देते हैं। तो जनाब यहाँ 20 से 25 मिनट हो गए थे और ये देखिए आलू की पोजीशन देख लीजिए, देखने से ही लग रहा है ये एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस जनाब हम इस पॉइंट पर हम ऐड कर देंगे जो हमने चावल आधे घंटे पहले भिगो के रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। और अच्छा ये बहुत अच्छे चावल थे, अलनूर के ये चावल हैं, बासमती चावल। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है और टेस्ट भी बहुत अच्छा है। जो अलनूर चावल यूज़ करते होंगे उनको इस चीज़ का अंदाज़ा होगा कि इससे कुछ भी आप डिश बना लें बहुत अच्छी बनती है। और चावल देखने में भी इतने खिले खिले और इतने अच्छे बनते हैं ना कि आपका देखने से ही दिल चाहेगा खाने का। तो बस जनाब यहाँ पर बॉयल आ गया था, थोड़ा सा इसका पानी रिड्यूस हो जाए तो बस अब हमने इसको दम पे लगाना है। तो बहुत mazydar सी ये बनकर तैयार होती है, क्योंकि देखिए Tahari वगैरह ये ऐसी डिश है कि अक्सर लोग दोपहर में बनाते ही हैं, अक्सर क्या मेजॉरिटी लोग दोपहर में ये बनाते हैं। तो थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से बना लें तो, तो ये होता है कि फिर अच्छा लगता है, खाने में भी अच्छा लगता है। और एक ही चीज़ को हम बनाते रहें बनाते रहें तो उससे जनाब हम ख़ुद भी बोर हो जाते हैं और खाने वाले भी। तो मेरी यही कोशिश होती है, मैं कई तरह से कई डिशेस बनाती हूँ, इसीलिए मैं सोचती हूँ कि आपके साथ शेयर कर लूँ। तो इसीलिए जनाब आपके साथ ये बहुत देखने में सुनने में तो बहुत easy सी recipe है। तो यहाँ जनाब मैं चावल वो पानी खुश्क हो गया था और मैंने दस से पंद्रह मिनट इसको दम पर लगा दिया था। तो यहाँ पर देखिए चावल अच्छे से दम हो चुके थे और जनाब हमारी लाइट भी चली गई थी। तो बस जनाब यही है हमारी, मेरे अच्छा कुकिंग का टाइम होता है ना तो मेरी लाइट जाने का टाइम होता है। तो बस जनाब यहाँ पर चावल हमारे बिल्कुल रेडी हो गए थे। तो बस अब मैं इसको प्लेटर में निकाल रही थी। तो आपको निकाल के दिखाती हूँ कितने अच्छे खिले खिले से ये चावल बनकर तैयार हुए हैं। तो देखिए बहुत सिंपल सी है, बहुत मज़ेदार सी है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए, रेड चटनी के साथ सर्व कीजिए। असल में इसका टेस्ट इन दोनों चटनियों के ही साथ आता है। तो देखिए एक एक दाना अलग हुआ हुआ है और यकीन करें इतनी अच्छी मज़ेदार सी खुशबू आ रही है ना, जब आप बनाएंगी ना आपको ख़ुद एहसास होगा और आपको थोड़ा सा टेस्ट भी डिफरेंट लगेगा, क्योंकि जो badiyan k phool होते हैं ना उससे चावलों में किस कोई भी चावल आप बनाएं, एक तो उसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है और दूसरा उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जा आ जाता है। तो यहाँ देखिए मैंने ग्रीन चटनी बनाई थी, तो ये आपके साथ रेसिपी शेयर कर देती हूँ। यहाँ ग्रीन चटनी मैंने बनाई थी एक टमाटर डालकर। तो यहाँ मैंने एक ले लिया था बड़े साइज़ का टमाटर, पाँच से छः हरी मिर्चें ली थी और साथ ही ले लिए थे सात से आठ जवे लहसुन के, 1 tsp मैंने लिया था यहाँ पर safed jeera और half teaspoon मैंने लिया था जनाब salt और धनिया पुदीना ले लिया था तकरीबन एक मुट्ठी पुदीना और आधी मुट्ठी हरा धनिया। इसे अच्छे से वॉश कर लिया था और जनाब साथ ही ले लिया था मैंने इमली का पल्प, तकरीबन 4 tbsp ये इमली का पल्प है। इससे बड़ा अच्छा सा टेस्ट आता है। अच्छा जो इस हमने टमाटर लिया था ना, इसकी भी स्किन हमने रिमूव कर दी थी, क्योंकि जब चटनी भी बनाते हैं ना इसकी स्किन मुंह मुंह में आती है तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो बस जनाब यहाँ मैंने मिक्सी का जार ले लिया है और इसमें टमाटर कट करके डाल देंगे और साथ ही बाकी के जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। ये चटनी बड़ी मज़ेदार सी लगती है, इसको ज़रूर जब भी आप खिचड़ी वगैरह Tahari बनाएं ना इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़ेदार लगती है। रायते और सैलेड के साथ भी बहुत अच्छी लगती है, नो डाउट। शामी कबाब भी आप फ्राई कर लें, वही बात है ना जनाब, जितनी चीज़ें आप रखेंगे उतना ज़्यादा टेस्ट उसका इन्हेंस होगा। तो बहरहाल हमने तो हमने जनाब की थी चटनी से इंजॉय। तो देखिए यहाँ मैंने पहले थोड़ा सा धनिया पुदीना डाला क्योंकि मिक्सी में इतना स्पेस नहीं थी, तो बस यहाँ पर थोड़ा सा मैंने पल्प भी डाला। अब मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी। तो जब ये थोड़ी सी ग्राइंड हो जाएगी तो फिर मैं बाकी की जो हरा धनिया पुदीना रह गया है वो ऐड कर दूँगी। तो देखिए ये यहाँ पर अच्छे से ग्राइंड हो रही थी, अब ये थोड़ी ग्राइंड हो गई है। तो अब जो बाकी का हरा धनिया पुदीना रह गया था वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब इससे क्या होगा कि ये बहुत अच्छे से पिस जाएगी। तो बस जनाब यहाँ पर मैं इसको चटनी को बनाकर रेडी कर रही हूँ। ये चटनी मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है और मेरे रज़ा को भी बहुत पसंद है। तो इसलिए जनाब ये चटनी जब मैं इस तरह Tahari वगैरह बनाती हूँ, अच्छा Tahari तो बच्चे फिर भी खा लेते हैं मगर खिचड़ी से तो बस <laughs> बिल्कुल पसंद नहीं करते। तो जनाब बस यहाँ पर ग्रीन चटनी टमाटर के साथ बनकर रेडी थी और यकीन करेंगे बहुत मज़ेदार सी लग रही थी Tahari के साथ। आप इसको ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। हमें तो भाई बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ जनाब मज़ेदार सी टमाटर की ग्रीन चटनी बनकर थी तैयार, जिसे हमने इंजॉय किया Tahari के साथ और ख़ूब मज़ा आया। बच्चे भी बहुत खुश होकर खाए। तो ये लाइट सी डिशें होती हैं ना, तो बच्चे भी बहुत इंजॉय करते हैं।
जी तो जनाब, ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope कि आपको पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और प्यारे प्यारे कमेंट्स करते रहा करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।